नमस्कार, मैं प्रिया और आप देख रहे हैं live Bihar Jharkhand network. Jharkhand में पंचायती चुनाव को लेकर सरगर्मी काफ़ी तेज हो गई है और इसको लेकर सारी तैयारियां भी सरकार और जनप्रतिनिधि के द्वारा पूरी कर ली गई है। अब ये देखना अहम होगा कि इस बार के चुनाव में लोग किस मुद्दे पर अपना मतदान करते हैं और किसे अपना जनप्रतिनिधि चुनते हैं। हमारी टीम रोजाना अलग अलग पंचायत क्षेत्रों से आपको रूबरू करवा रही है। इसी कड़ी में आज हमारी टीम GRAM PANCHAYAT जावागुड़ी प्रखंड मधुपुर पहुंची और वहां के मुखिया कार्यवाहक दिलीप मरांडी से मुलाकात की। आपको बता दें कि यहां से वर्तमान मुखिया नीलम किस्कू है। तो चलिए मुलाकात करते हैं मुखिया कार्यवाहक दिलीप मरांडी से। दिलीप जी नमस्कार,
नमस्कार।
बहुत बहुत स्वागत है दिलीप जी live Bihar Jharkhand network में।
जी धन्यवाद। और यहाँ पे
दिलीप जी, कैसा रहा कार्यकाल आपका?
कार्यकाल मेरा अभी तक ठीक है रहा।
जी तो दिलीप जी, पाँच साढ़े पाँच छः वर्षों का कार्यकाल रहा आपका। कौन कौन सी योजनाएं उतरी धरातल पर आपके यहाँ?
अभी तक हम लोग जो सरकार के माध्यम से मनरेगा से संबंधित जितने भी सारे स्कीम चलते हैं, जैसे कि कुआँ हो गया आपका, रोड हो गया, मेड़बंदी, टीसीबी, बागवानी, ये सब योजना पर हम लोग काम कर रहे हैं।
जी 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 आवास योजना की बात की जाए दिलीप जी तो उसके अंतर्गत कितने लोगों को लाभ मिला आपके रीजन में?
आवास योजना में मेरा लक्ष्य था छः सौ अप्रॉक्स था, इसमें से लगभग पाँच सौ करीब में हम लोग ने आवास को दिए हैं और अभी कुछ टेक्निकल इशू के कारण से लगभग सौ करीब में फंसा हुआ है, जॉब कार्ड इशू बता रहे हैं ब्लॉक से। तो
जी जी ज, नल जल योजना की क्या स्थिति है दिलीप जी? कितने जल मीनार लगे होंगे आपके पंचायत में?
हमारे पंचायत में अभी जल नल की योजना छः लगे हैं
हम्म
और ज़रूरत तो है, लेकिन अभी फंडिंग के जर वजह से हम लोग ज़रूरत को नहीं पूरा कर पा रहे हैं।
जी जी फंड की क्या कमी महसूस हो रही है?
जी, फंड के हम लोग का कमी बहुत ज़्यादा है, जितना हम लोग को चाहिए उतना हम लोग को मुहैया नहीं कर पाती है सरकार।
जी जी आपके यहाँ स्वास्थ्य केंद्र की क्या व्यवस्था है दिलीप जी? स्वास्थ्य केंद्र है या नहीं आपके पंचायत में?
जी, स्वास्थ्य केंद्र है पर चलता नहीं है। विभाग से बात करने से पता चला कि एएनएम की यहाँ पे कमी है, इसके वजह से बिल्डिंग बना हुआ है और एक बहुत दिक्कत हो रही है यहाँ पे।
हम्म जी तो तो, तो बड़ी परेशानी तो सच बात है, जब स्वास्थ्य केंद्र नहीं है तो लोगों को बहुत ही असुविधा होती होगी। अभी फ़िलहाल इलाज के लिए कोई आसपास आपके बड़ा अस्पताल है?
ऐसे तो कोई फ़िलहाल इधर आसपास में नहीं है, मधुपुर हम लोग का जो पड़ता है वहीं है अस्पताल, सदर अस्पताल।
हम्म। जी जी। तो तो फिर बड़ी परेशानी होती होगी। अस्पताल खोलने के लिए आपने कहीं पर इसके लिए आवेदन नहीं दिया?
देखिए, अस्पताल खोल देने से समस्या का समाधान नहीं होती है। जब तक यहाँ पे कर्मचारी उनका डॉक्टर नहीं बैठते हैं तो उनका कोई फ़ायदा मेरे नज़र से नहीं है।
जी बिल्कुल सही बता रहे हैं आप। बहुत जगह इस तरह की बात सुनने के लिए आई कि भवन का निर्माण हुआ है लेकिन डॉक्टर नहीं आ रहे। तो वही मैं जानना चाह रही थी कि आपकी पंचायत में ये तो सुविधा लोगों को मिलनी ही चाहिए कि कोई इमरजेंसी आ जाए तो स्वास्थ्य की व्यवस्था सही हो पंचायत में, तो इसके लिए आपने कहीं पर प्रयास नहीं किया कि यहाँ पर लोगों को सुविधा ये उपलब्ध हो जाए?
जी जी। जी, क्या बोले?
जी जी, मैं यही जानना चाह रही थी कि स्वास्थ्य की व्यवस्था सुचारू तरीके से आपके पंचायत में ही उन लोगों को उपलब्ध हो जाए, इसके लिए आपने कहीं पर बात नहीं किया, कहीं पर शिकायत नहीं किया कि यहाँ पर एक पंचायत स्वास्थ्य केंद्र की व्यवस्था की जाए इस पंचायत में?
जी, प्रयास तो किए, काफ़ी विभाग से हम लोग बात किए और जो हमारे पंचायत में स्व उप स्वास्थ्य केंद्र है उनका सौंदर्य भी सौंदर्यकरण भी कराया गया, परंतु उनमें एन एम डॉक्टर लोग विभाग भेजते नहीं तो फिर यहाँ पे हम लोग कैसे इलाज हो पाएगा ग्रामीण लोग का।
जी। हम्म। जी जी। तो जब आप ऊपर बात करते हैं किसी पदाधिकारी से तो क्या जवाब मिलता है इस मुद्दे पर आपको?
बात करते हैं वहाँ पदाधिकारी से तो यही हम लोग को सुनने को मिलता है कि हम लोग के पास जो है कर्मचारी एन एम डॉक्टर कमी है, तो इसी कारण के वजह से हॉस्पिटल हम लोग का उप स्वास्थ्य केंद्र पर वो सारे सुविधा नहीं मिल पाते हैं।
जी। जी। और शिक्षा का क्या माहौल है दिलीप जी आपके यहाँ?
शिक्षा का माहौल तो ठीक ठाक ही है। पिछले अभी एक एक से दो साल में शिक्षा जो है बहुत नीचे स्तर पर चले गए हैं।
हम्म।
इसका कारण तो किसी पर नहीं दिया जा सकता, जो कोविड के कारण से बच्चे जो है बहुत
जी जी, लेकिन स्कूल में स्कूल में आपके टीचर्स हैं या नहीं सही अनुपात में?
हैं हैं टीचर हैं टीचर हैं टीचर हैं।
टीचर जी, बाकी वो कोरोना की वजह से जो पढ़ाई बाधित हुई सो हुई है।
बहुत बहुत ज़्यादा।
जी, और विधवा पेंशन योजना की क्या स्थिति है, उसके अंतर्गत कितने लोगों को इस वक्त लाभ मिल रहा है?
देखिए, विधवा पेंशन योजना के तहत पहले सरकार के माध्यम से जितने भी स्वीकृत थे पेंशन, जैसे विधवा हो या वृद्धा विकलांग हो, तो उन सभी लोग तो मिल ही रहा था और अभी जो हम लोग रिसेंट जो किए हैं 215 फिर नए आवेदन को स्वीकृत करवाए हैं पिछले और उससे पूर्व लगभग 500-600 अप्रॉक्स मिल रहा था।
हम्म। जी अच्छा, ग्रीन कार्ड योजना के तहत उसमें कितने लोगों को लाभ मिल रहा है?
ग्रीन कार्ड और रेड मतलब लाल कार्ड जो जिनको बोलते हैं और दोनों मिलाकर लगभग हज़ार प्लस होंगे अप्रोक्स कार्डधारी।
जी जी जी। जी इस वक्त पंचायत जी इस वक्त पंचायत में दिलीप जी जब लोगों से मिल रहा है तो किस समस्या की ज़्यादा परेशानी की बात लोग कर रहे हैं, सबसे प्रमुख समस्या क्या सामने आ रही है?
सबसे प्रमुख समस्या मेरा पंचायत में ऐसे समस्या तो अनगिनत है कितना बताएँ, लेकिन प्रमुख समस्या मेरा पंचायत का बता रहे हैं जावागुड़ी का।
जी जी।
और यहाँ मेरा रोड की बहुत ख़राब स्थिति है।
जी। हम्म।
जो मुख्य सड़क जो हम लोग का है पंचायत से मधुपुर हम लोग जाते हैं और फिर जावागुड़ी पंचायत से या फिर बूढ़े जाते हैं, काफ़ी ख़राब है।
जी। हम्म।
मतलब कि एकदम चलने चलने लायक नहीं।
जी तो पीसी पीसीसी के जी तो पीसीसी के अंतर्गत क्या कार्य हुआ आपके यहाँ?
पीसीसी और फेवर पथ हम लोग गांव के गली और टोला के गली में किए हैं।
जी। सरकार से क्या मांग करना चाहेंगे दिलीप जी?
सरकार से हम लोग यही मांग करना चाहेंगे एक प्रतिनिधि होने के नाते कि हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा फंडिंग कराया जाए और ताकि जितने सारे लोग का शिकायत हो, जितने सारे लोग का सुविधा हो, उन सारे लोग का मैं हम लोग पूर्ण करा पाएँ। हम लोग का भी फंडिंग का अभाव है।
जी। जी दिलीप जी, एक एक आंकड़ा मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जितने विकास की ज़रूरत है इस पंचायत को, कितना परसेंट कार्य हुआ, कितना बाकी रह गया?
अभी हमारे पंचायत में लगभग सिक्सटी परसेंट कार्य हुआ, अभी फोर्टी परसेंट लगभग अभी और काम होना है।
जी तो लोगों का क्या रुझान मिल रहा है, क्या लग रहा है, लोग एक बार फिर आपको अपना प्रतिनिधि चुनेंगे?
अभी तक जहाँ तक मेरे जानकारी में है वो तो फिर से सभी लोग का मन बन रहा है कि फिर से एक बार हम लोग जो है एक हम ही को मतलब कि सपोर्ट कर रहे हैं, बाकी बहुत
जी जी एक जी जी तो एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगी, दोबारा जनप्रतिनिधि बनते हैं तो क्या लगता है कि इस टर्म जो मिलेगा नया कार्यकाल उसमें आप इस पंचायत का पूर्ण रूप से बचा हुआ विकास कर लेंगे?
बिल्कुल, हम लोग चाहते हैं कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग को विकास अपने क्षेत्र में कर कर सकें, जितने सारे लोग का जो है समस्या को दूर कर सकते हैं। लेकिन हम लोग के बीच में एक चीज़ आता है, वो फंडिंग का चीज़ आता है। पिछले कार्यकाल में हम लोग का फंडिंग बहुत अच्छा ठीक ठाक था पिछले कार्य में, कार्यकाल में, और इस बार जो है हम लोग का दो साल से जो है फंडिंग का बहुत अभाव हुआ, जिसके कारण से हम लोग हम लोग जो एक टारगेट था उस पर हम लोग नहीं उतर पाए।
जी। जी। जी बहुत बहुत धन्यवाद दिलीप जी, Bihar Jharkhand Network से बातचीत करने के लिए आपका।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ LIVE बातचीत करने के लिए GRAM PANCHAYAT जावागुड़ी प्रखंड मधुपुर से मुखिया कार्यवाहक दिलीप मरांडी, जिन्होंने बताया कि अपने कार्यकाल में क्षेत्र के विकास के प्रयास तो किए हैं, लेकिन फंड की कमी की वजह से बहुत से विकास कार्य बाधित रह गए हैं। उन्होंने कहा कि अभी पंचायत का सिर्फ 60% ही विकास हुआ है, बाकी का 40% अगर दोबारा जनता उन्हें अपना प्रतिनिधि चुनती है तो वो और उन्हें अपना प्रतिनिधि चुनकर विकास करने का मौका देती है तो वो बाकी का बचा हुआ विकास कार्य जरूर पूरा करेंगे। साथ ही उन्होंने सरकार से ये गुहार लगाई है कि फंड की कमी जो हम लोगों को हो रही है उस पर ध्यान दिया जाए और उनके पंचायत में एक स्वास्थ्य केंद्र की व्यवस्था की जाए, जिससे कि लोगों को इलाज के लिए कहीं दूर ना जाना पड़े। ऐसे तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहे live Bihar Jharkhand network.